हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल delightful study पर। तो देखो स्टूडेंट, इससे पहले हम जो हमारा जो घटाव था, जिसमें हम दो अंकों वाली संख्या तक के घटाव हम सीख चुके हैं। अब सीखेंगे हम तीन अंकों वाली संख्याओं के घटाव, वो भी कौन से, हासिल वाले। तो ठीक है, तो इसके लिए देखो मैं एक उदाहरण लेता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर लिख लेते हैं छः पाँच चार, ठीक है। इसमें से हमें घटाना है दो छः और सात, क्लियर, ये हमें घटाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इस तरफ से हम चालू करेंगे घटाना, तो देखो ऊपर चार है नीचे सात है, तो चार में से सात घटेगा नहीं, तो क्या करेंगे, इससे ये जो चार है उससे पहले वाली जो संख्या है उससे हम क्या करेंगे कि दाईं एक हासिल उधार लेंगे। तो यहाँ पर देखो इधर से एक हासिल उधार लिया हमने, तो ये हो गया हमारा यहाँ पर चौदह, क्या हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। अब देखो चौदह में से हम सात घटाएंगे तो कितना बचेगा, सात बचेगा। इसके बाद देखो यहाँ पर हमारा लिखा हुआ है पाँच, अब देखो पाँच में से एक इधर गया तो यहाँ कितना बचा, चार बचा, चार बचा ना। अब देखो क्या चार में से छः घटेगा क्या, बिल्कुल नहीं घटेगा। तो क्या करेंगे हम, ये जो चार से पहले वाली संख्या है उससे एक दाएं उधार इधर लेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा ये चौदह। अब देखो चौदह में से छः घटाएंगे तो आठ बचेगा। इसके बाद देखो यहाँ पर छः था, एक हमने इधर भेजा तो यहाँ कितना बचा, पाँच बचा। अब देखो पाँच में से दो घटाएंगे तो कितने बचेंगे, तीन बचेंगे। तो इस तरीके से तीन सौ सतासी हमारा उत्तर आ जाएगा। ये देखो इसमें का ही एक उदाहरण और देख लेते हैं हम यहाँ पर। तो देखो जैसे मान लो आपको छः सौ बानवे में से आपको तीन सौ तियालीस आपको घटाना है, ठीक है, तीन सौ तियालीस आपको घटाना है। तो यहाँ पर देखो इस तरफ है दो, नीचे है तीन, तो दो में से तीन घटेगा नहीं, तो क्या करेंगे हम, इस तरफ से एक दाएं उधार लेंगे। तो यहाँ से देखो एक हासिल उधार गया तो यहाँ हो जाएगा बारह। अब देखो बारह में से तीन घटाएंगे तो कितने बचे, तीन घटाए तो हमारे कितने बच गए, नौ बच गए। अब देखो यहाँ पर नौ है, एक दाएं हमने इधर भेजा था तो यहाँ कितने बचे थे, आठ बचे थे। अब देखो आठ में से चार घटाएंगे तो कितने बचेंगे, चार बचेंगे, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ छः है, इधर से हमने कोई दाएं उधार नहीं दिया है, तो छः में से तीन घटाएंगे तो तीन बचेंगे। तो इस तरीके से तीन सौ उनचास हमारा उत्तर आ जाएगा। इसका एक उदाहरण और ले लेते हैं जिससे ये सवाल आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे। तो यहाँ पर देखो मैं एक सवाल और लेता हूँ कि सात सौ तियालीस में से हमें तीन सौ चौवन घटाने, तीन सौ चौवन घटाने। तो देखो यहाँ पर देखो इधर तीन है और यहाँ चार है, तो तीन में से चार घटेगा नहीं, तो क्या करेंगे, इस तरफ से एक दाएं उधार लेंगे, एक हासिल इधर लेंगे, तो ये देखो ये चार है तो इधर एक गया तो ये हमारा तेरह हो गया। यहाँ पर देखो इसमें जोड़ेंगे नहीं, इसके आगे लिखते हैं, इसको दहाई के रूप में लेते हैं इसको, तो इसको तेरह बोलेंगे हम। अब देखो तेरह में से चार जाएगा तो नौ हमारा बचेगा। इस तरफ देखो यहाँ पर चार था, एक इधर गया तो यहाँ बचा तीन। अब देखो तीन में से क्या पाँच घटेगा, क्या नहीं घटेगा, तो क्या करेंगे हम, इससे पहले वाली जो संख्या सात है उसमें से एक दाएं इधर देंगे तो यहाँ हो जाएगा तेरह। अब तेरह में से पाँच घटाएंगे तो आठ बचेगा। और इस तरफ देखो सात है, सात में से एक हमने इधर दिया तो छः बचा। अब देखो छः में से तीन घटाएंगे तो हमारा तीन बचेगा। तो इस तरीके से ये हमारा उत्तर आ जाएगा। अब देखो ये हमने इस तरीके के तीन सवाल हम कर चुके हैं, तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर मैं आपको एक सवाल करने के लिए दूंगा जिसका आपको हल करके कमेंट बॉक्स में उसका उत्तर कमेंट करना है। तो यहाँ पर देखो एक है आठ तीन चार, इसमें से आपको घटाना है तीन पाँच छः, इसको आपको घटाना है और घटाकर इसका जो उत्तर आएगा वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है।